नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत शवागते। दोस्तों केशे हैं आप शबी। उमीद करते हैं कि भगवान भुलेनात के शिर्बाशी आप शबी बहुत ये अच्छे होंगे। अपने जूनकाल में उत्तम शुखों का लाब ले रहोंगे। जी हां दोस्तों। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपकी जोनकाल से जड़ी जो बात बताने वाले हैं, जो गरहुन के स्तिती आने वाले तीन से चार धिनों के अन्दर बनने वाली है, उनहीं के बारे में हम बात करने वाले हैं, जी हां दोस्तों, और बिल्कुल ही hundred percent शट्यक और शच भ कुछ इसे महत्पुन शच्चाई भी बताने वाले हैं कुछ इसे महत्पुन बात भी बताने वाले हैं जो कि दोस्तों आपको शुनना आपको जानना बहत याउशक है जी हां दोस्तों दोसों हम आप शिबी को बिता दे कि इस कल्यूग में जो भी वेक्ति अपने जुनकाल में इन बातों को ढ़ाल लेगा इन बातों को शही तरीके से शमज लेगा तो दोसों यकीन मानिए वही इंशान इस कल्यूग पर राज करेगा जिहां दोसओं और आपकी राशिके जातिक का बश यही एक अर्थ है कि आप कलीक पर शिप और शिप राज करने के लिए पैदा हुए हैं हम आप शिपी को बिपा दे कि दोसओं आने वाले चार दिनों के अंदर या फिर दोसओं कहें तो आने वाले कुछ ही घंटों में आप रंकरशी राजा बनने वाले हैं जिहां दोस्तों आप शबी को बता दें कि दोस्तों चार दिनों का इश्र में जो गरहों की स्थिती बनने वाली है जो गरहों में योगों का निर्मान होने वाले हैं शबी के बारे में हम बात करने वाले ही, शाथी शाथ दोस्तों कौनशी महतपुन बात आपको अब अपने ध्यान में रखना होगा, कौनशी खुशकबरी आपको मिलने वाली है, कौन-कौनसे चेतरों में आपको लाब मिलने वाले ही, कौनसे इश्वर का शिरवाद आपको प पाए को करना चाहिए जो आपकी आर्थिक तंग्यां हो रही है जो पेशों को लेकर सम Whatsандय हो रही है जो भी जिवनकाल में हैं आपके अरचनी आ रहे है कार में जो भी बदाएं आ दोस्तों शभी के बारे में हम बात करने वाले हैं शभी को उपाए आपको वताने वाले बता दी के दो सूं हमारे वीडियो बनाने का बश यही एक मक्षब है के दोस्वाशन जितना भी एमहद हम अपने वीडियो को बनाने में करते हैं अगर थोड़ा आशवं मैहनत आप उन्हें देखकर कर लिए और आपके लिए इश्क अल्यूग में शभी इंसान के लिए बेहदी आउश्चक है तो दोस्तों थोड़ा शो योगदान आप जरूरी इस वीडियो को दिजिएगा अगर आप चैनल पर नए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी मत भूलिएगा दोस्तों आपके राश्ची के लाखों की संख्या में लोग इस चैनल पर जुड़ चुके हैं तो दोस्तों अभी तक आप नहीं जुड़े हैं तो दोस्तों आप शीबस यही कहना चाहेंगे कि शर्परतम आप चैनल से जुड़ जाएए दोस्तों इस चैनल में आपको बार प्रकार की तमाम वीडियों हम इस चैनल पर लिकर आते हैं तो दोस्तों चैनल को शुट्क्राइब करना बिल्कुल नहीं और बेला आइकन को भी प्रेश कर दें तो आए दोस्तों बात करते हैं शर पर्थम दोस्तों जो भी भगवान भोलेनाथ और माता लक्षमी जी के भर महादेव दोस्तों त्रीलों की नात कर नाम आप जरू लिखेगा दोस्तों इन्षे आपके दूंकाल के बीविन परकार की बररदाएँ जड़्षे ही शिमाप्थ हो वाले हैं जे दोस्वों शुक्र शमर्दी योग का भी निर्मान होगा शादी साथ दोस्वों गज के श्री नाम के आभी राज योग का निर्मान होने वाले हैं जे दोस्वों शुक्र और गुरू की इस्ति आपकी कुंडली में अब अच्छी इस्तिति में आने वाली हैं जि यह दोस्तों देखते ही देखते ही आप शिवी का जीवन बदल जाएगा। कौन-कौनशी बातों का ध्यान रखना है आई दोस्तों हम आपको बताते हैं। दोस्तों सबसे पहले आप शिवी को बता दें कि आप शिवी का जो व्यक्तित होता है। वो दोस्तों बिल्कुल इशाफ दिल का इंशान आपशे भी होते हैं, कभी किशी के परती बुरा नहीं शोचते हैं, दोस्तों जूबी कार करते हैं, मन लगागर कार करते हैं, किसी का अच्छती पहुंसाने का, किशी व्यक्ति को ठगने के बारे में आपके मन में कभी विचा किया है आपके शाथ जो आपकी रक्षा कर रहा है जिया दोस्तों यह जब आपके अच्छी कर्मों का ही फल है जो कि दोस्तों आपके जीवनकाल में अच्छी औरा बनकर गुंते हैं अच्छी पॉजिटिव एनर्जी बनकर गुंते हैं जो कि आपके चारों रहते हैं जिया द बगवान शिन्देप को हिंदू धर्मे कर्मों के फल देने वाली दाथक मांजाते हैं जीम अगर बिद्र कारी करी तो उन्हें अच्छे फल देते हैं अगर वैक्ति गलत कारियों पर चल रहे हो तो दोसुऌ जैन ने सभी द्रिवतावं में जिह-धर दॉब beiten dni कहा जाता है जए दोस् glowingly शाधिशा दोस्तों हम आप शबी को बता दें हैं कि दोस्तों आप पिछले कई तो आप बहुत बार कमाए हैं और बहुत शारे पेशी आपके पास भी आए हैं लेकिन दोस्तों बहुत शारे पेशी आपके पास आते हैं तो दोस्तों कई बार पेशा आपके पास ठिकता नहीं है इधर से आते हैं तो दोस्तों पेशा उधर चला जाता है आपके जुनकाल मे बता दें कि आपको निराश और माईश बिलकुल भी नहीं होना है जी हैं दोसों आप शीमी को बता दें कि आप बहुत ज़्यादा प्रिशान करते थे आपकी भाषणों की कोई भी इंशान कदर नहीं करता जो बात आप लोगों को कहना चाहते हैं दोसों उन्हें लोग खिलियां उड़ा देते हैं एक परकारश के हैं तो दोसों आपके बातों का भाव लोग नहीं शमयते हैं जिया दोसों वो अपने ही हुटे पर चलते हैं एक परकारश के हैं वो अपना ही जिद लेकर चालते हैं आप कौन से बात कह रहे हैं कितना अच्छा बात कह रहे हैं दोस्तों उन पर उलोग गौर नहीं करते हैं जी अदोस्तों जिन से आपका मन भी कई बार निराश हुआ है और दोस्तों आप निराश होकर खुद में ही खुद रोते हैं कई बार दोस्तों आप अकले बेट कर ज़े दोसों आप श्विक को बतादें कि आप कभी बी अपने दिल का हाल लोगों को पता नहीं चल ले देते हैं दोसों tumma झौत्वी को बतादें कि आज के इस वीडियो में आपकी जुनकाल के सारिय शमिश्याओं का शमादहान से Qatar होने शारे आपकी चिंताएं खत्म होने वाली है और शवी परकार की जो भी बधाएं जो भी संकट आप शवी की जुनकाल में पिछले कई शमे से चल रही है दोसों वे शारे बधाएं अब शमापत होने वाली है जी हाँ दोसों कि दोसों जो गरहों के सिती बनी है जो गरहों में योग को निर्मान हुआ है जो शुक्षमिर्दी योग का निर्मान है जो राजयोग और जो धनियोग का निर्मान है दोस्तों आपकी राशी के लिए तो रंकशे राजा बनाने वाला कारे करेगा जिया दोस्तों आने वाले चार दिनों का श्मे आपके लिए वर्षों से भी बड़ा शम्य शाविद होगा जो वर्षों में लोग नहीं कमाई कर पाते हैं, उतना दोस्टों आप आने वाले 7 दिनों के अंदर कमाई में लाएंगे और दोस्वों आप शिवी को बता दे कि हंडेड और टैन परशन आप शिवी की शारी परिशानियां जर्शे खत्म हो जाएंगी प्रंतु जो बात हम आपको बताने वाले इस वीडियो में दोस्वों उन्हें आप जरूरी ध्यान में रखेगा दोस्वों कोई भी आपको शफल होते हुए नहीं देख सकते हैं जिया दोस्वों आप जब भी शफल होते हैं तो आपकी शफलताओं के बीच पत्थर बनने का कारी करते हैं यानि कि आपकी रास्तों में कांटे बनने का कारी करते हैं जिया दोस्वों जब भी आपके अंदर थोड़शी प परकार के शड़ेंतर भी रचने का कारी करने लगते हैं कि कैसे आपकी ये खुशी दुख में बदल जाए कैसे आपकी ये शफलताई में बदल जाए जो भी आपको काविलियत मिली है जो भी आपको शमान मिला है कैसे वे आप से सिंज जाए कैसे आप शमाज में बदनाम हो ज और हमेशा वो आपकी फायदा उठाने का ही कार करते ही दोस्वों ये बात का आप ध्यान रखिएगा दोस्वों इस बात से हमेशा दुख होता है कि दोस्वों अगर दुश्मन बाहर का हो तो व्यक्ति जेल लेता है उनसी लड़ लेता है लेकिन दोस्वों जब दुश्मन आ साल में श्यर शमें बार-बार नहीं हाते हैं जे रोस्तों लोगों को पहचाने का भी यहीं होता है जियां दोफो हम आप शिवि को बिता दें कि यह पर आपकी करीब्री होते वे आपका अच्छा नहीं चाहते हीं आपा और avete इक चाहिस हैं कि आक पर आपके बड़े दुश् या फिर कोई भी चीज़ हो जो आप चाहते हैं कि ये हमको भी मिलना चाहिए एक अच्छा कपड़ा एक अच्छा जूता या फिर एक अच्छे पहनावे के वस्तर दोस्तों आपको नहीं भी मिलता है तो दोस्तों आप टूटे फूटे चीज़ों को ही पहन कर काम चला लेते ह लेकिन दोस्तों ये लोग आपके जुनकाल में कभी भी एक अच्छी खुशी को नहीं देख पाते हैं जिया दोस्तों आप कितना मेहनत करते हैं ये लोग ये नहीं देखते हैं आप खुशी ये जी रहें बस ये लोग नहीं देखते हैं जैसे तेसे करके दोस्तों आप मने जुनकाल में अपना जिमन को यापन करते हैं दोस्तों आप हमेशा दूसरों की खुशी के लिए आगे रहते हैं लेकिन दोस्तों ये लोग कभी भी आपके खुशी के लिए आगे नहीं आते जिया दोस्तों आप शिपी को बता दें कि आप शबी कोई च्छाओं को देखकर अपने घर परिवार की च्छाओं को देखकर दोस्वों अपने अरमानों का गलाद अबा लिते हैं अपने परिवार की खुशी के लिए दोस्वों आप खुद को बहुत ज़्याद दुख तक दे देते हैं जिन दोस्तों ये आपके अच्छे कर्म, अच्छे शभाव, हमेशा आपके लिए इश्वर की नजरों में शर्परे रहता है, जिन दोस्तों, शाधिशा दोस्तों हम आप शिपी को बता दें, कि जिन लोगों के लिए आपने अपना सब कुछ दे दिया है, जिन लोगों के लि का आपके इमोशन का अगर आपके ज़जबातों का कोई कदर ना करें कि आप क्या कर रहे हैं कितने मेनस ये कारी कर रहे हैं और उनके लिए क्या तक किये हैं उनके उन्हें खुश करने के लिए आपके कौन से कारी ने किये हैं और फिर भी वह लोग आपके अर्मानों का आपक दिए दोसों जैसे बाहर शे आपको देखने में शवी लोग करते हैं बहुत ही यह शहनसिल इनसान है आपके शाथ चाहे कितना भी बुरा क्यों नहीं हो जै दोस्तों आप लोग पलट कर शब से अचाही रहते हैं जै दोस्तों हम आप शबै को बदा दें कि लोग आपके करते हैं आप भक्ती भाव में बहुत ही ज़्यादा बिश्वाज करते हैं इसलिए जोस्तों आपको कभी किशी के ऊपर दुश्वकर्म करने का ही मन नहीं करता कि आप अपने मन को इश्वर के ऊपर लगा बेठे हैं और यही कारण है दोसों इनी का फायदा लोग उठाते हैं आपके अच्छे होने का आपके अच्छे पन का दोसों लोग फायदा उठाने लगते हैं वो लोग जानते हैं कि आप कभी ना नहीं के पाएंगे बहुत शारी चीजों में वो आपको पहचान जाते हैं औ दोस्तों लेकिन आपकी राशी वालों के लोग शब से अच्छे और दिल्चस बात यह है कि दोस्तों आपका शब कुछ लुट भी जाए, शब कुछ बरबाद और शब कुछ तभा भी हो जाए, चाहे कोई भी कार हो, कितना भी बड़ा कार हो, अगर हो बिखर भी जाए, तो आपका मां, शमान कभी खुद से कमनी होता, दोस्तों आप खुद के नजरों में कभी निगरिना चाहते, जियन दोस्तों, लोग साहे आपको कुछ भी उरा करें, उन्षे, आपको फरक नहीं पड़ता, दोस्तों हमेशा खुद को एक एशाद शक्तिमान आप बनाना चाहते जो कि दोस्वों कोई और नहीं है जिए दोस्वों दोस्वों हम आप शुवी को बता दी कि आप जो भी कार करेंगे दोस्वों खुद से ही करना चाहेंगे दोस्वों खुद का मालिक बनना आपको सबसे ज़दा पशन होता है दोस्वों किशी और का गुलाम बनना आपको बि जो दोसों आप शुभी को बदा दें कि दोसों ये जो आदत है ये बहुती दिल्चस्ब है ये हर किशी राशी में नहीं होता जो दोसों आपकी राशी में है जो दोसों हम आप शुभी को बदा दें अगर आप कोई भी काम अपने हाथों में ले ले तो दोसों वह काम जबतक आप पूरा नहीं करते हैं वो दोस्तों आप उन्हें छोड़ते नहीं हैं एक प्रकार्श के हैं तो दोस्तों जिद्धी का शवाव आपके उपर बहुत ज़्यदा होता है जिए दोस्तों आप अपनी शमताओं को किशी के सामने जाहर नहीं करते लेकिन दोस्तों अंदर श्य शर्व शेहन सिल इंसान है कि दोस्वों आगे वाला व्यक्ति कभी आपको शमझ नहीं सकता दोस्वों आगे वाला व्यक्ति भले ही आपको मुर्ख कह दे भले ही आपको कुछ एशा कह दे जिन से आपको बुरा लगी लेकिन दोस्वों आप यह बात जानती हैं कि आप क्या है जी हां दोस्तों आपको बश यही लगता है कि दोस्तों आगे वाला वेक्ती हीरे की पहचान नहीं कर पाया है हीरे को वो काँ शमज रहा है जी दोस्तों और ये सच में आपके अंदर होता है कि दोस्तों आपके अंदर हर कारी में शफलता पाने की चाहत होती है जिस कार में आप लग जाती हैं दोस्वों ने आप पूरा करके ही चोड़ते हैं इस राशिक लोग किसी से अगर प्यार भी करते हैं तो दोस्वों इस तरह प्यार में डूब जाते हैं कि दोस्तों सामने वाले की छोटी-्छोटी बात को भी दिल पर लगाने लगते हैं। जुड़ जाते ही जितना जल्दी कोई व्यक्ति शमज नहीं शकता दोस्तों हम आप शबी को बता दें कि छोटी छोटी बात अगर कोई पार्टनर आपको कह दे तो दोस्तों वह बातें आपकी दिल में लग जाती है और दिल में दर्द भी आपको होता है दोस्तों आपको आप जिसे उनकी भावनों को समझ जाते हैं, दोस्तों अगला व्यक्ति आपकी भावनों को समझ नहीं पाता, जिया दोस्तों, दिल की बातें दोस्तों आप दिल में ही दबा कर रखते हैं, लेकिन दोस्तों हम आप शिव को विदादी की अगला व्यक्ति, आपकी भावनों की गदर नहीं करता, आपकी feeling को समझ नहीं पाता रदोस्म आपको ठुकरा देता है जहें आपका टूट जाता है, जहीं आपका emotion को बहुत ज़एदा ठेश पहुंचता है मानूं दोस्म seemingly आगशी लग गई है, एसवि आपके अंदर घुटनशी होने लगती है जिया दोस्वों आपकी राशी की लोग दोस्वों बहुती शमजदार और बहुती दयावान भी होते हैं दोस्वों कभी भी किशी के परती आप गलत वैवार नहीं करते लेकिन दोस्वों अगला व्यक्ति ही आपकी परती गलत सोच रख लेकता है दोस्वों किशी के परती मदद के भाव रखे हैं कितना भी उनके परती कुछ किये हैं दोसों व्यक्ति केशे भूल जाता है दोसों यही सब सोच कर आपको अपने अंदर बहुत ज़्यादा ठेश लगता है जिया दोसों दोसों हम आप शिव को बता दें कि आपकी अंदर जो नहीं करना है जिया दोसों कोई दोसरा व्यक्ति जो दोसों आगे आपकी अच्छे बनते हैं और आपकी भूलेपन का फायदा उठाते ही क्योंको दोसों वह इंसान जिसको आप अपना शमझ कर जिनके लिए आप शब कुछ किये अगर वहीं इंसान आपकी रिस्पेक्ट न नहीं करते जिया दोसों दोसों यह शब घटना जो है हम आपको बता रहे हैं क्या दोसों यह शब घटना आपके शाथ नहीं हो रहा है दोसों आप कमेंट करके बताईएगा क्या दोसों आपकी भहनों की कदर कोई कर रहा है जो दोस्तों जो भी लोग पिछले शमी आपके शाथ थी, क्या दोस्तों यश्मी वो आपके शाथ हैं, नहीं दोस्तों, वो लोग अपने काम में बीजी हैं, क्यों दोस्तों उनसे आपके काम निकल गया, वो जितना आपसे चाहते थे उतना उनको मिल गया, और वो लोग अब आपको छोड़ कर चल दिये हैं, जी हां दोस्त दोस्तों हम आप शिर्व को बता दें कि जिसने भी आपके शाध गलत किया है अब उन्हें शबग शिकाने का भी वक्त आ गया है उस्य अपको अपना वैल्यू बताने का टाइम आ गया है जे दोस्तों आपके क्या एहमियत है उस्य भी अप पता चलना चाहिए जी है दोस्तों अब आपको बता दें कि अब आपका अच्छा टाइम ही आ गया है एशा समझ लिजिए जी है दोस्तों शादे शाद हम आपको बता दें कि अब आपको भी शावदान हो जाना है दोसों जो गलतियां आपने पहले की है जो ठोकरें आपने पहले खाई है दोसों उन शब चीजों को अब आपको बिलकोल ही छोड़ना होगा और दोसों वापश आपको वो गलती अपनी जुनकाल में नहीं दोरानी है जिए दोस्टों उश्य दोबारा शे अपने लाइफ में आपको बिल्कुल भी नहीं लाना है कई बार लोग आपको धोका दे कर अगर आप शे माफी मांग लेते हैं तो दोस्टों दो-चार मिठी अगर बातें बोल देते हैं वो आपको जिवन भर धोखा देगा इसलिए एसे इंसान को माप करकर अच्छा बन जाओ लेकिन दोबारा उन पर विश्वास करकर मूर्ग बिल्कुल हिम्मत बनो कि दोस्तों हम आप शिबी को बिदा दें कि अब आपके जुनकाल में खुशों की एक नहीं लहर आने वाली है आने वाले चार दिनों के अंदर जो धनियोग राजयोग का निर्मान होने वाले हैं जो भगवान, भोलेनाथ और शिबी की अच्छिबी की जुनकाल में होने वाले हैं उनसे दोस्तों आप शिवी की जुनकाल में अचानक शे बहुती बड़ी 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 बड़ाव होने वाले हैं, जी दोस्तों, तो दोस्तों कौन-कौन से बड़ी बड़ी बड़ाव होने वाले हैं, तो आई दोस्तों बात करते हैं, दोस्तों सरपर्तम आप शिवी को ब शमेश से चल रहे थे दोस्तों वह अब देखते ही देखते शमापत होंगे आपको लाप के नई मौकी मिलने वाले हैं जो लोग दोस्तों वैपार के चितन में पिछले कईश में से लगे हुए थे उन्हें ज़्यादा लाप नहीं मिल रहा था तो दोस्तों हम आप शिबी को हटने वाले हैं कि अब आपके जुनकाल में जो खुशकबरी आपको मिली हैं दोस्तों ये आपके लिए कोई आम खुशकबरी नहीं है जहां दोस्तों यकिन मानिए यह धनियोक कारियमान आप शिबी की जुनकाल में आपके वईपार की स्तिति को बदल देगा जो लोग रंचाहनोकरियश में मिलने वाली हैं हम आप श्रपी को बता दें कि आप पिछले कईश में अपने जुनकाल में पेशों को लेकर बहुत ही ज़्यादा परिशान चल रहे थे लेकिन दोस्तों अब आपकी वो परिशानी खत्म होने वाली है माता लक्षमी जी के श्रबाद श् और धन शे, आप माला माल बनने वाले हैं एक प्रकारश केहें तो आप रंकशे राजा बनने वाले हैं जिहां दोस्तों, आने वाले चार दिनों का शमय आपके जूनकाल के लिए कोई छोटा मोटा शमय नहीं है दोस्तों ये शमी भगवान, भोलिनात, सवनिदे और मात लक्ष्मी का दिया हुआ वा आपके लिए वदान है जिन दोस्तों ये शमी में शत्रु जो आपको परिशान करता है उनसे चुटकारा पाने के लिए दोस्तों आपको कुस महत्वन उपाय को भी करना चाहिए कुछ बातों का अब आपको ध्यान रखना छाहिए जैसे कि दोस्तों आने वाले 49 दिनों के अंदर आपको कुछ इसे गलतकार नहीं करना है जैसे कि दोस्तों मांश मदीरा जो भी इन सब चीजों का शिवन करते हैं दोस्वों अगले चार दिनों तक आपको इन्हें बिल्कूली बंद कर देना है। दोस्वों ध्यान रखेगा कि आने वाले चार दिनों तक आपको इन्हें बिल्कूली बंद करना है। दोस्वों ध्यान रखें। दोस्वों का जड़ एक ही है वह है दोस्वों पेशों की जड़। जी हां दोस्वों पेशों नहीं होते हैं दोस्वों जो उनकाल में बहुँआ शारी अचने आती है। तो दोसों आने वाले चार दिनों के अंदर बश आपको घर में शांती बना कर रखना है घर में जो है वातरों को बिल्कुली शकारत्मक बना कर रखनी है दोसों भक्ति गाने शुनने हैं शादिशा दोसों माक्षिव को विदा दें की सार्विनों के अंदर आपको मातालक्षमी की आगमन के लिए मातालक्षमी से प्रातना करना है, मातालक्षमी के मंत्रों की जाप करना है मातालक्षमी की जो आपको पूजा रचना करना है, जे दोसों और मातालक्षमी का, दोसों गंगाजल सिड़क कर माता लक्ष्मी का आवाहन करें और माता लक्ष्मी का शुवागत करें दोस्तों इंशे माता लक्ष्मी आपके घर में परविश करेंगी और माता लक्ष्मी आपके घर में जो भी पेशों के लिए कर समच्याएं हैं जो भी धंसे जुड़ी समच्याएं चाले सार दिनों के इंदर महावली हनुमान जी के मंदर में जाना है और दोसों महावली हनुमान जी के मंदर में लगा जिस शिंदूर है उन्हें अपने घर में लाना है और घर के आपको तीजोरी में रख देना है शाज़े चाले दोसों उस शिंदूर को आप अपने माथे म नहीं करेंगे शत्रूं शी आपको मिट्ट्य मिलेगी जह यात नीजिट जोगि श्वटा सब्सूं आपको रात को शर्मला शोओ शैनल्वार करना है शर्मार को शभण शिका देंगे दोस्वं यह उपाई हैं भृत हिप्त उपाई हैं दोस्तों ये उपाई सब्सक्राइए को युन्हीं बताते हैं लेकिन यो ये उपाई हैं आपकर करके देखियेगाँ दोस्तों आपको 100% यकिनलाब होगा दोस्तों ये जो उपाय हैं आपके जोनकाल के लिए बहुत ही महत्पुन है ध्यान रखिएगा कि उपाय करने से पहले आपको अपने मन में उपाय के परती सची विश्वास रखनी है अगर आप लगता है कि उपाय हमारी हमको काम नहीं कर आपके जोनकाल में शारिफ बधाउंश आपको मुक्ति दिला देगी और जोनकाल में खुश्यां आपको देने वाली है तो दोस्तों उमीद करतें कि आज कई है शंपून वीडियो आप शभी को बहुती महत्पुन है फिर मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए आप शभी का धन्यवाद आप शभी का दिन शुब हो